कभी-कभी इन त्योहारों में हमें मिठाइयाँ या पकवान बनाने का टाइम नहीं मिलता, तो झटपट से आज हमारी किचन में बनाने वाले हम बस 10 मिनट में बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाएंगे और इसमें कोई चाशनी वगैरह की ज़रूरत नहीं है, मावा की ज़रूरत नहीं है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं लड्डू, narialkeladdu बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ का नारियल का बूरा। ये देखिए इस तरह से नारियल का बूरा ले लेना है एक कप। आप चाहे तो घर में रखे हुए नारियल का छिलका निकाल कर उसे घर में ही पीस सकते हैं, तो नारियल का बूरा तैयार हो जाएगा। एक कप ही मैंने लिया है मिल्क पाउडर या डेयरी वाइटनर, जो भी है वो उसे ले सकते हैं। आधा कप ले लेते हैं चीनी, तो मैंने इसे नॉर्मल चीनी ली है, कोई पाउडर वगैरह यूज़ नहीं किया है। अब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप दूध और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अभी मैंने आधा कप दूध लिया है और आधा कप दूध और लेने वाली हूँ, मतलब इसमें एक कप का दूध पड़ जाएगा। तो आधा कप दूध और डाल देते हैं और अच्छे से इसे हम मिक्स करेंगे। अभी मैंने गैस ऑन नहीं की है, गैस में हमें इसे रखा बस है मैंने, लेकिन गैस ऑन नहीं किया है। जब अच्छे से मिक्स हो जाएंगी ना सभी चीज़ें, तब हम इसमें गैस ऑन करेंगे। तो यहाँ सब चीज़ें मिक्स हो गई हैं और यहाँ मैंने अब गैस ऑन कर दिया है और बस इसे कंटिन्यू चलाते हुए इसे पकाएंगे। तो जैसे जैसे ये पकेगा ना तब वैसे ही ये थोड़ा सा पतला होगा, क्योंकि शुगर है ना जो घुरे घुलेगी, इसकी वजह से वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा। और लेकिन हमें इसे चलाना छोड़ना नहीं है। अब हम फ्लेवर के लिए इसमें डाल दे रहे हैं दो इलायची को मैंने फ्रेश कूट लिया था, इसके बाद हमने इसमें डाल दिया है इलायची का पाउडर। और अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स होने के बाद आप देख सकते हैं शक्कर जैसे ही घुली ना, ये देखिए थोड़ा सा ये पतला हो गया है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी तरह से चलाते जाएंगे और तीन से चार मिनट में ही मीडियम फ्लेम पर चलाते चलाते ये देखिए थोड़ा सा गाढ़ा हुआ है और बस इसे चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से मिठाई जलने लगेगी। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से गाढ़ा हो गया है ना। और बस अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा घी, क्योंकि हमने घी वगैरह यूज़ नहीं किया है और डेयरी वाइटनर में घी थोड़ा कम रहता है। अगर आप मिल्क पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा सा कम घी भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें एक टेबल स्पून मतलब तीन छोटी चम्मच घी डाला है और अच्छे से मिक्स करेंगे। घी डालने के बाद ना इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो जाता है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं रहता ये, और बहुत टेस्टी मिठाई बनती है। और ये देखिए बिल्कुल बहुत ही कम टाइम में ये मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। तो बस इसे इसी तरह से मिक्स करते जाएंगे, अच्छे से पूरा घी इसमें मिक्स हो जाएगा, बिल्कुल भी ऊपर से घी नहीं दिखेगा, जो अभी दिख रहा है ना बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। और बस कुछ ही देर में आप देख सकते हैं मिश्रण जो है एकदम, अब जो कढ़ाई है उसे छोड़ना एकदम छोड़ दिया है। ये देखिए उसकी तली को छोड़ दिया है और एक साइड से मटने लगा है ये देखिए। और अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं किसी दूसरे बर्तन में। मिठाई एकदम तैयार हो गई है, लेकिन ये पूरी तरह से तैयार नहीं हुई है। अभी हम इसके लड्डू बनाएंगे, तो इसके लिए मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। कम्प्लीटली ठंडा हो जाना चाहिए ये।
और अब ये ठंडा हो गया है तो मैं क्या करूँगी, इसमें थोड़ा सा ना येलो कलर मिक्स करूँगी। आप कोई भी कलर मिक्स कर सकते हैं, मैंने इसमें येलो कलर थोड़े से पार्ट में येलो कलर मिक्स किया है। तो ये पाउडर वाला येलो कलर था, मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि पूरे मिश्रण में येलो कलर अच्छे से लग जाए। ये मिठाई ना देखने में इतनी अच्छी लगती है कि आप मार्केट वाली मिठाई लाना भूल जाएंगे। तो बस इस तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अब तो हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेते हैं और इसकी बॉल्स बनाएंगे। वाइट वाली की थोड़ी बड़ी बॉल्स बनाना है और जो येलो वाली है उसकी बहुत छोटी बॉल बनाना है। तो इस तरह से हाथों से घुमाते हुए इसकी हम एक थोड़ी सी बड़ी बॉल बनाकर तैयार कर लेते हैं और सारी बॉल्स इसी तरह से तैयार करेंगे। तो येलो बॉल भी बना लेते हैं और यहाँ देखिए मैंने येलो भी बना ली है और इसी तरह से वाइट वाली भी बना ली है। तो इस तरह से मेरे ये तेरह तेरह से चौदह बने हुए हैं बॉल और इसी तरह से येलो वाला भी मैंने बनाया है। अब एक बॉल उठा लेते हैं और थोड़ा सा इसे चपटा करेंगे क्योंकि ये येलो बॉल है ना, हम इसके अंदर डालने वाले हैं इस तरह से। अब धीरे धीरे इसे येलो वाली बॉल्स को, बॉल को धीरे धीरे दबाते हुए ऊपर जो वाइट वाली है उस वो उस मिश्रण को ऊपर लाते हुए इसे हम पैक कर देते हैं। ये देखिए थोड़ा सा इसे ऊपर दबाएंगे और इस तरह से इसे पैक कर देते हैं, सील कर देते हैं और फिर से इसे हम गोल गोल घुमाएंगे और बहुत ही ये सुंदर हमारा लड्डू बनकर तैयार हो जाएगा। अब इसे बनाने के बाद मैं क्या करूँगी, मेरे पास थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट है लिया था मैंने, तो इसे इस तरह से रोल करेंगे ताकि ऊपर अच्छे से कोकोनट लग जाए। और ऐसा करने से ना लड्डू देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं। आपको यकीन नहीं होगा या कोई भी खाएगा ना तो वो यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे घर में बनाया था, इतना ज़्यादा टेस्टी रहता है ये और देखने में बहुत ही सुंदर रहता है। अब थोड़ा सा ना इसे रोल करने के बाद क्या करूँगी मैं, इस तरह से मैं थोड़ा सा इसे प्रेस कर दूँगी। ऐसा मैं पर्सनली मुझे बहुत पसंद है। अगर आप गोल रखना चाहते हैं तो गोल भी रख सकते हैं। और इस तरह से करने के बाद मैंने रख दिया है एक प्लेट में और ऐसे ही सारे बॉल्स की हम लड्डू बनाकर रख लेते हैं। और इसके बाद हम इसे करने करेंगे थोड़ा सा गार्निश। तो बस इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। ये लड्डू ना पाँच से दस मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल भी इनमें टाइम नहीं लगता। जब फटाफट से हमें कुछ बनाना हो ना मीठा और डिलीशियस और मार्केट के जैसा, तो इस तरह के लड्डू आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छे बनेंगे ये। एक बार इसे ज़रूर बनाइए। और सारे लड्डू हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसे गार्निश करूँगी। थोड़ा सा मेरे पास येलो कलर था जिसे हमने बनाया हुआ था, येलो वाला पाउडर है ना, उसे थोड़ा सा लिक्विड बनाया था मैंने। तो उसे क्या करेंगे, इस तरह से थोड़ी सी उंगली में लेकर और इस तरह से हम इसमें इस तरह से लगाएंगे। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना। और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी ग्रीन कलर की टूटी फ्रूटी जो रखी थी मेरे पास उसे डाल देते हैं और अच्छे से सजा देते हैं। देखिए तैयार है ना कितनी अच्छी लड्डू, narial laddu. तो अब मार्केट से लाने की कोई ज़रूरत नहीं, अपने घर में ही हेल्दी और झटपट से ये मिठाई बनाइए। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और इस तरह से आप हेल्दी rakshabandhan एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।